तो उसको आधुनिक्ता से विज्ञान से टक्लालोजी से जोड़ करके देखा जाता है और जब यह सामर्त विश्व के सामने आता है तो भारत के लिए अनेक संभावना अनेक आउसर हमारे दर्वाजे पर आकर के खड़े हो जाते हैं जी ट्वेंटी की अभूत्पुर्व सफलता साट से अधीक स्थानों पर विश्व भर के नेताओं का स्वागत मन्थन और ट्रू स्पिरिट में फेडरल स्ट्रक्चर का एक जीवन्त अनुभव भारत की विवित्यता भारत की विशेस्ता जी ट्वेंटी अपने आप में हमारी विवित्यता का सेलिबरेशन बन गया और जी ट्वेंटी में भारत इस बात के लिए हमेशा गर्व करेगा कि Global South के हम आवाज बने आफ्रिकन उनियन को स्थाई सदस्यता और G20 में सर्वसम्मती से डिकलेरेशन यह सारी बाते भारत के उजवल भविश्य के संकेत दे रही है कल यशो भुमी एक इंट्रनेशनल कन्वेंशन सेंटर राश को समर्पित हुआ कल विश्वकर्मा जैंती थी देश के विश्वकर्मा समुदाय को जो परंप्रागत पारिवारिग हुनर है उसको ट्रेनिंग, आधुनिक टूल, आर्थिक प्रबंदर और नए सिरे से ये विश्वकर्मा सामर्थ भारत की विकास यात्रा को आगे बढ़ाने में कैसे अपनी भुवी का अधा करें ऐचे अनेक एक के बाद एक भारत के गवरों को बढ़ाने वाले एक प्रगार चे उत्सव का माहोल, उत्सा का माहोल, उमंग का माहोल और सारे देश में एक नया आत्मविश्वास हम सब अनुभव कर रहे हैं उसी समय संसद का ये सत्र, इस पार्ष्व भूम में संसद का ये सत्र ये सही है कि ये सत्र छोटा है लेकिन समय के हिसाब से ये बहुत बड़ा है आईतिहास एक निर्णों का एक सत्र है ये सत्र की एक विसेत्ता ये तो है कि आप 75 साल की यात्रा अम नए मुकाम से आरंब हो रही है जिस मुकाम पर 75 साल की यात्रा की वो अत्यंत प्रेरक पल और आप नए स्थान पर उस यात्रा को आगे भढ़ाते समय नए संकल्प नई उर्जा नया विश्वास और समय सिवा में 2047 में इस देश को देवलप कंट्री बना करके रहना है इसके लिए आने वाले जितने भी दिने होने वाले हैं वह इस नए संसद भौन में होने वाले हैं और इसलिए अनेक प्रकार से महत्वपूर्ण यह सत्र है मैं सभी आदरनिय संसदों से अग्रह करता हूं इस छोटा सत्र है जादा से जादा समय उनका मिले उमंग और उत्सा के वातावर में मिले रोने धोने के लिए बहुत समय होता है करते रही है जीवन में कुछ पल ऐसे भी होते हैं जो उमंग से भर देते हैं विश्वास से भर देते हैं मैं छोटे सत्रक उस रूप में देखता हूं मैं आशा करता हूं कि पुरानी बुराईयों को छोड़ करके उत्तम से उत्तम अच्छाईयों को साथ ले करके हम नए सदन में प्रवेश करेंगे और नए सदन में अच्छाईयों की मुल्य बुर्द्धी करने में कोई कमी नहीं रखेंगे ये प्रण सभी साउसद हम ले करके चलें इसका ये महत्वपुन पल्व है कल गणेश श्यतुर्धी का पावन पर्व है गणेश जी विग्न हर देवता माने जाते हैं अब भारत की विकांस यात्रा में कोई विग्न नहीं रहेगा निर्विग्न रूप से सारे सपने सारे संकल्प भारत परिप्रून करेगा और इसलिए गणेश चतुर्धी के दिन नवप्रस्थान नए भारत के सारे सपनों को चरितार्द करने वाना बनेगा इसलिए भी इस चत्र सत्र छोटा है लेकिन बहुत मुल्यवान है बहुत बहुत धन्यवाद